विजिबल है बेटा या नहीं है? नहीं है, ठीक है, इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। अभी विजिबल है बेटा? ठीक है, आगे चले बेटा, क्लास को आगे बढ़ाएँ, क्लास को आगे बढ़ाएँ बेटा। बेटा कंफर्म कर दो, क्लास को आगे बढ़ाएँ क्या? कोई डाउट ना हो तो क्लास को आगे लेके चले। ठीक है बेटा, आगे चलते हैं। जैसे मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड में बता-, बताया, यहाँ पे सेक्शन 22 है मेरा पर्सन लायबल फॉर registration, कौन कौन से लोग जीएसटी registration के लिए लायबल हैं, ठीक है। तो वो लायबल, अब लायबिलिटी की बात चेक करते हैं बेटा, लायबल कौन है? सेक्शन 22 बात करता है creates liability for registration on the following cases, ठीक है। पहला केस क्या है, ध्यान से सुनना बेटा। पहला केस बोलता है थ्रेशोल्ड लिमिट की। मतलब सर इसका मतलब क्या है थ्रेशोल्ड? क्या आपने इस वर्ड को कहीं और भी सुना है? हाँ जी सर सुना है। कहाँ सुना है बेटा? सर हमने सुना है इनकम टैक्स के अंदर एक थ्रेशोल्ड लिमिट होती है, मतलब एक मिनिमम लिमिट होती है बेटा। इसका मतलब होता है थ्रेशोल्ड होल्ड का मतलब मिनिमम लिमिट, ठीक है। वो मिनिमम लिमिट का मतलब क्या हुआ बेटा? मतलब ये हुआ, चलो पहले, सॉरी हम एग्जांपल देखते हैं। पहले हमने एक वर्ड देखा कि सर एक वर्ड लिखा हुआ है थ्रेशोल्ड लिमिट। अगर किसी की थ्रेशोल्ड लिमिट इस अमाउंट के आगे चली गई तो उसको तो नंबर लेना ही पड़ेगा। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, अगर आपकी बिजनेस की टर्नओवर 20 लैक्स से ऊपर चली गई है, 20 लैक्स ध्यान रखना, कब? इन अ फाइनेंशियल year, if your threshold limit मतलब मिनिमम लिमिट बेटा, मिनिमम अमाउंट, मिनिमम अमाउंट अगर आपकी 20 लाख से ज्यादा जा चुकी है in a financial year, you have to take GST number. ठीक है बेटा, अंग्रेजी को पढ़ें ध्यान से। अंग्रेजी क्या कहती है? अंग्रेजी कहती है एवरी सप्लायर, हर एक supplier shall be liable to be registered under this act in the state और यूनियन टेरिटरी। ध्यान से याद है ना बेटा, हमने कल क्या देखा था, स्टेट और यूनियन टेरिटरी अलग-अलग चीजें हैं बेटा, ठीक है। Other than special category states, इसको ध्यान से समझेंगे हम आगे की स्लाइड्स में कि अगर इन चीजों को हटा दिया जाए तो every supplier shall be liable to be registered under this act in the state और union territory from where he makes, जहां से वो टैक्सेबल सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ करता है, if his aggregate turnover, aggregate turnover, ध्यान से सुनना इसका मतलब, ये इस चीज पे हम, इस चीज के ऊपर मैं शायद 2 घंटे की क्लास स्पेंड करूंगा बेटा, आज नहीं बट करूंगा। Aggregate turnover in a financial year, क्या बोलते हैं, अगर उसकी टर्नओवर गुड्स और सर्विसेज और बोथ। मैं क्यों इस चीज पे एम्फेसिस कर रहा हूं, क्योंकि क्वेश्चन बेटा जो आएंगे ना आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस, वो इसी लाइन के ऊपर आएंगे, या इस लाइन से लेकर के इस लाइन तक। ध्यान से देख लीजिए, आपके जो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आएंगे ना बेटा, इस लाइन से लेकर के इस लाइन के बीच में आएंगे। ध्यान से सुनिए क्या कहता है ये, कहता है अगर आपकी टैक्सेबल सप्लाई, टैक्सेबल सप्लाई, ठीक है, जो आपने अपने पापा के लिए काम किया, क्या वो टैक्सेबल सप्लाई है? नहीं, ठीक है, क्या वो टैक्सेबल सप्लाई है? नहीं है, तो उसको तो ऐड ही नहीं करेंगे। तो क्या बोला, टैक्सेबल सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ, या तो गुड्स की बात कर ली जाए या सर्विसेज की बात कर ली जाए या दोनों की बात कर ली जाए, अगर एग्रीगेट टर्नओवर फाइनेंशियल ईयर में एक्सीड करता है 20 लाख से, मैंने एग्जाम्पल में बेटा एग्जाम यही लिया था ना, 20 लाख का एग्जाम्पल लिया था, क्या बोलता है? एग्रीगेट टर्नओवर एक फाइनेंशियल ईयर में एक्सीड करता है, बढ़ जाता है किससे? 20 लाख रुपए से, तो आपको नंबर, आपको registration लेना है। लेकिन स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स को छोड़ दो, हम डिस्कस करेंगे कि स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स क्या क्या, क्या कहे जाते हैं, ठीक है। As per this, where the person makes taxable supplies of goods or services or both from any of the special category states, अगर कोई स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में काम कर रहा है तो उस पे के केस में लिमिट 10 लाख रुपए की है। I let you know who are, which are the special category states. जो हमारे नॉर्थ ईस्ट इंडिया के स्टेट्स हैं, they I let you the exact name, but specially जो वहाँ के स्टेट्स हैं उनको हम स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में रखते हैं। ठीक है बेटा, ये चीज क्लियर हो गई बेटा कि थ्रेशोल्ड लिमिट के ऊपर किसको नंबर लेना है और क्या तरीका है, मतलब सॉरी क्या अमाउंट है और कैसे वो अमाउंट कैलकुलेट होती है। एग्रीगेट टर्नओवर की हम बात करते हैं, गुड्स, सर्विसेज और बोथ 20 लाख की अमाउंट है, other than special category states. लेकिन अगर स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं तो लिमिट आपकी 10 लाख रुपए की हो जाती है बेटा, तो आपकी लिमिट 10 लाख रुपए की हो जाती है। क्लियर? आगे देखते हैं बेटा, कहता है persons registered under earlier indirect tax laws to migrate. अब सर इसका क्या मतलब है? इसका मतलब बेटा ये है, हमारा जो जीएसटी आया था वो कब आया था? 1 जुलाई 2017 में, ठीक है बेटा। उसके पहले लोग कैसे काम करते थे? या तो उन्होंने, उनके पास वैट नंबर था या सर्विस टैक्स नंबर था या फिर एक्साइज नंबर था, थे ना ये सारे numbers, VAT, service tax number, excise number. तो ये लाइन जो लिखी गई है ना बेटा, ये वाली, ये उनके लिए लिखी गई है जो 2017 से पहले के हैं। सपोज करते हैं अगर कोई इंसान, कोई पर्सन अपना बिजनेस कर रहा है 2016 से, ठीक है, जीएसटी आ गया 2017 में, ठीक है बेटा, तो सरकार ने बोला कि उनको कैसे ट्रीट करेंगे, क्योंकि मेन कहानी तो उन्हीं की थी। ये जो हम पढ़ रहे हैं ये तो पढ़ रहे हैं जो आज की डेट में सिचुएशन है, लेकिन पहले वालों को क्या करना था? उनका ये करना था कि अगर कोई पर्सन रजिस्टर्ड है under earlier indirect tax law, he has to migrate into the GST law.
बेटा सोनल आपने बोला, बेटा एक बच्चे का सवाल आया है, कह रहा है कि सर जिन सप्लायर का टर्नओवर थ्रेशोल्ड अमाउंट से कम है, मतलब 20 लाख से कम है, और उन्होंने registration नहीं करा रखा, बिल्कुल, तो जीएसटी कौन पे करता है उस केस में बेटा? सो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि जीएसटी कौन पे करेगा, जीएसटी वही पे करेगा जो रेसिपिएंट है। जो रेसिपिएंट है वो जीएसटी पे करेगा किसको? सप्लायर को। सप्लायर किसको पे करेगा? गवर्नमेंट को। अगर आपके पास नंबर नहीं है आप उसका बेनिफिट नहीं ले पाओगे, ठीक है, आप उसका बेनिफिट नहीं ले पाओगे, it's just the same thing, ठीक है बेटा। तो हम, हम कहाँ पे थे कि अगर कोई पर्सन हमारे अर्लियर इनडायरेक्ट टैक्स लॉ में रजिस्टर्ड था, उसको माइग्रेट करना पड़ेगा किसके अंदर? जीएसटी के अंदर। तो there was a certain process by which following they had migrated their self into the GST regime, ठीक है बेटा। तो उसकी कहानी यहाँ पे है, जैसे every person who on the day immediately preceding, मतलब द अपॉइंटेड डे, मतलब इसको क्या बोलेंगे, इसका मतलब क्या बोलेंगे, 1 जुलाई 2017। हर इंसान जो immediately preceding day of the appointed day, appointed date कौन सी है, जिस दिन जीएसटी लागू हो गया 1 जुलाई 2017, तो मतलब 30 जून 2017 तक जो इंसान रजिस्टर्ड था या होल्ड करता था कोई licence under an existing law shall be liable to be registered under this act with effect from the appointed day, that is, थोड़ा सा बेटा यहाँ पे कटिंग हो गई है, दैट इज, uh, 1 जुलाई 2017। ठीक है बेटा, क्लियर। एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर कोई इंसान एक्साइज में, सर्विस टैक्स में या वैट में रजिस्टर्ड था as on the appointed day, then the GST law mandates, mandates, mandates मतलब mandatory, such person to enroll under GST, he would have to enroll for primary uh, primary migration. The procedure has been explained under the topics procedure for, वो अलग चीज है बेटा, ठीक है। तो ये सारी कहानी है बेटा।
बेटा देखो अब ये जो क्वेश्चन है ना, बच्चे ने पूछा है कि सर 20 लाख ही क्यों, 15 क्यों नहीं, 10 क्यों नहीं? तो बेटा ये ना एक बहुत ऐसा सवाल है जो सरकार के पास है, इसका आंसर वो क्या है। बेटा आप लोगों ने सुना होगा कि सरकार ना एक जनगणना करवाती है बेटा, जनगणना करवाती है हर 10 साल के अंदर, ठीक है। गवर्नमेंट हैज द डेटा कि हमारे देश में कितने लोग बिजनेस कर रहे हैं, कितने लोग जॉब कर रहे हैं, सरकार के पास वो भी डेटा है। एग्जैक्ट नंबर नहीं है बट अप्रोक्सीमेट नंबर है गवर्नमेंट के पास, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने देखा कि कितने लोग अगर 20 मतलब इस अमाउंट के नीचे काम कर रहे हैं तो वो स्मॉल बिजनेस होल्डर्स हैं, सारे स्मॉल बिजनेस होल्डर्स, उनको हम इसमें लेके नहीं आएँगे क्योंकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो गवर्नमेंट का एजेंडा है उसको भी तो फॉलो करना है। तो अगर आप एक साल में 20 लाख तक का बिजनेस कर रहे हैं तो you are treated as small business holder, आप करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर आप उससे ज्यादा कर रहे हैं तो मतलब अब, अब आप थोड़ा बड़ा कर रहे हैं काम, तो आपको लेना पड़ेगा। तो बेटा 20 लाख का नंबर ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब माइंड में आया नहीं, इमेजिनरी नंबर नहीं है, it has a, it has a logic, ठीक है। और रही बात बेटा 10 लाख की, तो जो हमारे ऐसे राज्य हैं जहाँ पे ग्रोथ इतनी तेज नहीं है, उनकी लिमिट 10 लाख ही है, जो हम, मैंने यहाँ पे आपको बताया स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स, ये वाले जो स्टेट्स हैं हमारे यहाँ पे लिमिट 10 लाख की ही है अभी भी, ठीक है, 20 नहीं है, ठीक है बेटा, क्लियर। दो चीजें बेटा हमने समझ ली। पहली, अगर आपकी लिमिट 20 लाख या 10 लाख से ऊपर है तो आपको नंबर लेना है। आप पुराने लॉ में किसी में नंबर आपके पास था, आपको फिर यहाँ पे लेना है। अगला केस हम डिस्कस करते हैं। अगला केस क्या कहता है, ट्रांसफर ऑफ बिजनेस।
ट्रांसफर ऑफ बिजनेस, इसका मतलब क्या बेटा? ट्रांसफर ऑफ बिजनेस मतलब अगर एक इंसान से दूसरे इंसान के पास बिजनेस जा रहा है तो हम बोलते हैं ट्रांसफर ऑफ बिजनेस। इसकी एग्जैक्ट मीनिंग देखते हैं। Where a business carried on by a taxable person registered under this act is transferred. अगर किसी के पास जीएसटी नंबर था और वो बिजनेस पूरा ट्रांसफर कर दिया गया किसी के पास, whether on account of succession or otherwise to another person as a going concern, the transferee or the successor as the case may be shall be liable to be registered with effect from the date of such transfer or succession. मतलब क्या है बेटा सर इसका? बेटा इसका मतलब ये है, इसका मतलब बेटा ये, सपोज करते हैं कि एक एक्स पर्सन था, वो अपना बिजनेस चला रहा था। There was an X person who was running his or her business. Due to certain reasons, the person got expired. जो एक्स पर्सन था उसकी डेथ हो जाती है। उसके उस बिजनेस को उसका जो सक्सेसर है, बेटा या बेटी या उसकी वाइफ, वो उसके बिजनेस को चलाने लग जाती है। ठीक है, कोई डॉक्टर था मान लेते हैं, एक डॉक्टर अपना काम कर रहा था, क्लिनिक चला रहा था, और, अ, उसके बेटे ने भी डॉक्टरी कर ली, और बट अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ, डॉक्टर की डेथ हो जाती है। तो अब उसके क्लिनिक का हैंडओवर किसने लिया, उसके बेटे ने या बेटी ने ले लिया। ठीक है बेटा, तो अब उसके बाद जीएसटी नंबर था पहले, लेकिन उसकी डेथ हो गई है, तो अब क्या हुआ, बिजनेस का ट्रांसफर हो चुका है। मैंने एक एग्जांपल लिया है ड्यू टू हिज डेथ। तो अब क्या हुआ, जिस दिन से उसने उसको बिजनेस को हैंडओवर ले लिया, उसको नंबर लेना पड़ेगा। किसको, सक्सेसर को, जिसने ट्रांस, जो मतलब जो नया बंदा आया है, वो जो नया पर्सन आया है वो। ठीक है बेटा, तो ये इसका मतलब है ट्रांसफर ऑफ बिजनेस। अगला केस क्या कहता है, अमेलगमेशन और डीमर्जर। बेटा आई होप आपको इसका मतलब अच्छे से पता है कि अमेलगमेशन का मतलब क्या होता है या डीमर्जर का मतलब क्या होता है। आप लोगों ने अपने प्रीवियस सेमेस्टर्स में अकाउंटिंग के अंदर ये चीजें पढ़ी होंगी and of course income tax के अंदर भी पढ़ी होंगी कि अमेलगमेशन कैसे होता है, डीमर्जर कैसे होता है। तो बेटा अगर बिजनेस का अमेलगमेशन या डीमर्जर भी हो रहा है तो भी जो नए बिजनेसेस बन के आ रहे हैं उनको नए नंबर लेने पड़ेंगे बेटा। ठीक है, उनको अपने जीएसटी नंबर लेने पड़ेंगे। ठीक है बेटा, कोई डाउट?
ठीक है बेटा, तो ये हमारी बात थी सेक्शन 22 की पूरी की पूरी कि किसको नंबर लेना है। पहला हमने देखा टर्नओवर, दूसरा हमने देखा पुराने लोग जो नए में, पुराने लोग जो थे जिनके पास नंबर था वो लोग, तीसरा हमने देखा ट्रांसफर ऑफ बिजनेस, और चौथा हमने देखा अमेलगमेशन और डीमर्जर का कुछ कॉन्सेप्ट। इसमें बेटा अभी तक किसी को कोई डाउट है तो मुझे बता दीजिए। बताइए बेटा, कोई डाउट है इस चीज के अंदर? आई होप आपको जीएसटी का कोर्स समझ में आ चुका है, आपको जीएसटी का बैकग्राउंड समझ में आ चुका है। आ, हमें कुछ टर्म्स हमने देखी, output tax liability, input tax credit, supplier, recipient, utilization of credit, registration number, ये सारी चीज़ें हमने देख ली बेटा। जो ये चीज़ें हैं, ये चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट है कि आपको यही सारी चीज़ें हमारी बाकी की क्लासेस में दिखेंगी आपको ये। ठीक है बेटा, कोई डाउट हो प्लीज बता दीजिए बेटा, प्लीज कंफर्म कर दीजिए। ये वाला पॉइंट की बात करें बेटा आप, if I am not wrong, आप इस पॉइंट की बात कर रहे हैं, if I am not wrong. क्या नाम है बेटा आपका? शिवम कुमार। बेटा इस केस में क्या होता है, जैसे आप लोगों को पता है डीमर्जर और अमलगमेशन क्या होता है, I hope you know the meaning of this. ठीक है, अमलगमेशन मतलब जब दो बिजनेस मिलके एक हो जाते हैं, डीमर्जर मतलब जब एक बिजनेस से हटके, एक बिजनेस से निकल के दूसरा बिजनेस अलग चला जाता है। जैसे कि अगर मान लो मेरे बिजनेस को कोई अक्वायर कर ले, ठीक है, या फिर मैं क्या करूँ अपने इस बिजनेस में से दो सेग्रीगेट, दो बिजनेस सेग्रीगेट कर दूँ, this is what we call amalgamation and demerger. तो जिस दिन मेरा अमलगमेशन अप्रूव हो जाएगा बाय द रेलेवेंट अथॉरिटी, उस दिन मेरे पर लाइबिलिटी आ जाती है कि मैं एक नया जीएसटी नंबर ले लूँ। जिस दिन मेरे बिजनेस से मेरा एक बिजनेस से दूसरा बिज-, एक, एक बिजनेस से दो बिजनेस बन गए, जिस दिन मैं वो कर लूंगा, जिस दिन रेलेवेंट अथॉरिटी उसको अप्रूव कर देगी, मुझे नया नंबर लेना पड़ता है बेटा।
समझे बेटा? जिस दिन मेरा एक बिजनेस, मतलब दो दो डिफरेंट बिजनेस एक बन जाएँगे, मतलब मेरी दो कंपनीज थी, एक एक्स वाई जेड एक एबीसी, जैसे ही दोनों मर्ज हो जाएँगी मुझे उसी दिन नया नंबर लेना पड़ेगा बेटा। ठीक है। और मान लो मेरे पास एक एक्स वाई जेड बिजनेस था, उसके अंदर दो अलग अलग बिजनेस मैं अंदर अंदर ही अंदर करता था, ठीक है, दो अलग अलग प्रोडक्ट्स में बेचता था, मैंने एक प्रोडक्ट के पूरे बिजनेस को अलग शिफ्ट कर दिया, एक नई कंपनी बना दी, तो जिस दिन मैं उस बिजनेस को शिफ्ट मार दूँगा उसी दिन मुझे जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा बेटा। हाँ बेटा, आप एग्जाम्पल आपने सही दिया, आकाश और बाइजू वाला। ठीक है बेटा। बेटा वो तो स्ट्रक्चर ही अलग होता है सब्सिडरी वाला, तो होल्डिंग की सब्सिडरी होती है ना। अगर कोई होल्डिंग कंपनी है उसकी सब्सिडरी अलग होती है, मान लो अगर दस सब्सिडरी है, सारी अलग अलग कंपनीज होती हैं, सबका अलग अलग जीएसटी नंबर होता है बेटा। पार्टनरशिप कंपनी का न्यू नंबर जीएसटी लेना होगा बेटा। पार्टनरशिप कंपनी तो अलग अलग चीजें होती हैं, पार्टनरशिप एक अलग चीज होती है, कंपनी का अलग चीज होती है, दोनों का नंबर अलग अलग लेना होता है बेटा। तो बेसिकली मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ बेटा, जीएसटी नंबर होता कैसा है। जैसे हम मैं बात हम बात कर रहे हैं जीएसटी नंबर की, मतलब कैसा होता है ये। तो बेटा जीएसटी नंबर जो होता है ना, it is a PAN based, PAN based. हमने स्टार्टिंग में देखा था कि ये कितनी डिजिट का था, फिफ्टीन डिजिट का, ठीक है, फिफ्टीन डिजिट का था ये बेटा, ठीक है। इसमें स्टार्टिंग में दो डिजिट्स होती हैं, फिर दस डिजिट होती हैं, यहाँ पे लिख देता हूं मैं स्टार्टिंग में दो डिजिट, टेन डिजिट, देन यहाँ पे आता है वन जेड, और ये नंबर आपका रैंडम होता है बेटा, रैंडम नंबर, ठीक है। अब होता क्या है, ये जो दस डिजिट होती है ना बेटा, ये आपका होता है पैन नंबर, ये होता है आपका पैन नंबर, ठीक है। जो स्टार्टिंग की दो डिजिट होती हैं ये होती हैं आपकी स्टेट कोड की, स्टेट कोड। अब जैसे हम दिल्ली में रहते हैं, दिल्ली का कोड क्या है बेटा, दिल्ली का कोड है जीरो सेवन, ठीक है। जैसे मान लो मैं दिल्ली में हूं, मेरा मुझे जीएसटी नंबर लेना है, तो मेरा जीएसटी नंबर कैसा होगा, जीरो सेवन, मेरा पैन नंबर, ये कितनी डिजिट हो गई, दो प्लस दस बारह हो गई, ये वन जेड बेटा ऑटोमेटिकली आता है, ठीक है। और ये हमारा होता है एक रैंडम नंबर जो सिस्टम जनरेट करता है। तो दो प्लस दस बारह, बारह और तीन पंद्रह, ये मेरा जीएसटी नंबर का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। अब मान लो मुझे हरियाणा में भी अपना बिजनेस स्टार्ट करना है, ठीक है, सब कुछ सेम रहेगा, ये नंबर चेंज हो जाएगा और ये जो नंबर है ना स्टार्टिंग का स्टेट डिजिट, ये वहाँ हरियाणा की डिजिट है बेटा जीरो सिक्स, तो अपने आप से ही ये नंबर मेरा यूनिक बन जाएगा। जी क्यों? क्योंकि जीरो सेवन यहाँ से शुरू हो रहा है, यहाँ पे जीरो सिक्स से शुरू हो रहा है, ठीक है बेटा। तो this is how my GST number look likes. तो जैसे मेरा पैन नंबर ये है पर्सनली, ठीक है, कंपनी होगा उसका नया पैन नंबर होता है, कंपनी का पैन नंबर अलग होता है बेटा, ठीक है। और जो बच्चे कह रहे हैं एनसीआर, बेटा एनसीआर का मतलब ये नहीं है कि वो दिल्ली ही है, एनसीआर के रीजन्स हैं नोएडा, गाजियाबाद, गुड़गांव, फरीदाबाद, तो वो अपने अपने रिस्पेक्टिव स्टेट्स में आते हैं। जैसे मैं बात करूं नोएडा और गाजियाबाद की, तो वो बेटा उत्तर प्रदेश में आते हैं, उत्तर प्रदेश का कोड है जीरो नाइन। फरीदाबाद और गुड़गांव की बात करूं वो हरियाणा में आते हैं, तो उनका कोड है जीरो सिक्स, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं इस, इधर इधर की बात करूं, मान लो मेरा मध्य प्रदेश है, उसका कोड अलग है, मेरा महाराष्ट्र का कोड अलग, स्टेट कोड मेरा अलग है बेटा, ठीक है, गाजियाबाद, ठीक है बेटा। एनसीआर का आंसर मिल गया आपको, आपको इस जीएसटी नंबर का भी कॉन्सेप्ट मिल गया कि जीएसटी नंबर कैसा मेरा होता है, state code, PAN number, one Z, random number, fifteen digit का कोड मेरा ये बनता है बेटा, ठीक है। This is how it look likes. कोई डाउट है बेटा बता दीजिए। जितनी लीगल एंटिटीज होंगी बेटा उनका नया नंबर, अगर आपका बिजनेस है, आपका प्राइवेट लिमिटेड आपकी दस है मान लेते हैं, आपकी दस पार्टनरशिप है, ठीक है, सबके अलग अलग पैन नंबर होंगे और सबकी लिमिट क्रॉस कर गई बीस लाख से ज्यादा, तो दस के दस जीएसटी नंबर लेने पड़ेंगे आपको, ठीक है। ठीक है बेटा, तो आज की क्लास को हम यहीं पर रैप अप करते हैं, ठीक है। आप प्लीज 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 मैंने आपको जितना भी करवाया है प्लीज उसको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। हम मिलेंगे नई क्लास, मतलब अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक आप प्लीज सारे कॉन्सेप्ट को रिवाइज कर लेना, ठीक है। कोई डाउट हो आप प्लीज उसको नोट डाउन कर लेना, हम क्लास में टेकअप कर लेंगे, ठीक है। और प्लीज तब तक आप रिवीजन जरूर कर लीजिएगा, और uh, कोई भी डाउट हो प्लीज बेटा उसको लिख लीजिएगा, हम क्लास में उसको टेकअप कर लेंगे, ठीक है। ठीक है बेटा, राधे राधे बेटा, थैंक यू।
सभी को Radhe Radhe, good night, good night. ठीक है बेटा, मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर। ठीक है, हम इसी चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे जो हमने देखा सेक्शन 22, सेक्शन 23 हम आप देखेंगे और आगे हम इसको कंटिन्यू करेंगे बेटा। ठीक है, ठीक है बेटा, तब तक के लिए गुड नाइट, बाय बाय।